मेहगाई मेरे साब से कोई ज्यादा नहीं हुई मैं दस साल से बनियान नी पहर रहे देखो आप और खादी आसरन से एक अपने पहनतों सपेद और सपेदी एंडरवियर होएगा सपेदी ये होएगा और ये जूता मेरे दो साल चलते हैं अपने जीवन को साधरान रूप से वेतीत करें अपने को साधरान रूप से चलना है आपने जो कहा ना कि आम आदमी को साधरान चाहिए किसी की मार्केटिंग की जोब है मालो 12-13,000-15,000 या 10,000 रुपे सेलरी मिलती है तो पैट्रोल महंगाओने से उसको दिक्कत आती कि नहीं आती है या फिर उसको भी साइकल पे चलना चाहिए लेकिन उसके लिए सुईदा है मेट्रो है या बस है या जो भी है उसको अपनी वस् स्रीद्रास को पहले ही तहे करना चीए तुझे गाड़ी का इंसुरेंस भी देना पड़ेगा पॉलूशन भी देना पड़ेगा मेंटिनेंस भी करना पड़ेगा यह उसको फैसला कर रहा है यह जो नहीं लिए देल के दाम भी बढ़ा देना पैट्रोल डीजल के भी और सर् या मदद लोगों की यह अत्याचार नहीं है बाकि अगर आदमी को रिफाइंड है तेल है मैं तो यह नेचरल डाइट इस्तेमाल कर वाप रिफाइंड की जरूरती नहीं खाना खाओ आप नेचरल खाओ ककडी खाओ मूली खाओ घाजर खाओ टमाटर खाओ नारियल का जूस पियो साधा कपड़ी पहनो अगर आप चारियल का जुससता आता है क्या बहुत आरम से देखो मैं मैं जो है नहीं 40 रुपे की सबजी मैंने ली है भी 40-45 रुपे की इसमें सारी नेचरल डाइट है मैं ना इसमें नमक डालूंगा ना नीमू डालूंगा ना इसको मैं इसको भगो के खाऊंगा और मेरे 100 रुपे से ज्यादा खर्चा नहीं है डेली और मैं अपने आपको फील गुड करता हूं यूरिया के दाम बढ़े की नहीं बढ़े यूरिया की ढालने की जरूरती नहीं आव सकता ही नहीं आप पसू पालो गोबर डालो उसमें और ब पूरी उम्मीद है करनी चाहिए तर्ट एक आदमी की उम्मीदों को पूरा कर रही है और सरकार की मैं आपसे कहां खिर से पूछता हूं आप एक बता दो वह फील प्रकुर क्लास के लिए सरकार ने क्या किया मिड़ गोवर्मेंट यह मेह तो महगई बिलकुल भी नहीं मानत जो आदमी गाड़ी ले रहा हुआ उसकी इंकम में जभी तो गाड़ी ले रहा है कि यह यह फोर्मूला अपना के टैक्स कम करके पैट्रोल को 40 पे लाये जा सकता है तो जो पहले कहते थे वो अब इंप्लिमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं देखो भी आप तो बढ़ा दिये कई गुना बलकि हर एक तीन मिनट के बाद एक सेकंड के बाद आदमी के विचार बदलते हैं चाहिए मैं हूँ या आप हूँ कोई भी अपने विचारों पे नहीं टिक सकता हूँ जो आप बोल रहे हो भी थोड़ दिर पहले कोशा बदलना वादा खिलापी नहीं है क्या नहीं कोई वाद खिलापी नहीं यह हम कुछ चीजे प्रकृति के हाथ में कुछ चीजे कानून जो है नो हमारे हाथ में नहीं उससे उपर कोई वस्ता है जो इसको चला रही है एक नारा आपे सुना था बहुत हुई महादे की अल्गाई काम किया है कि सरकार ने सरकार ने बिलकुल उस महादे पर काम किया ह Carneम शाब मेरे साब और वcanth कम क nailed है क्या मेरे साब से कोई जादा नियुक्शाएं कि प्रिवर यह क्शोंन बाई मूरक नहीं है वो विध्वान है अब मैं दस साल से बनियान नहीं पहर रहा है देखो आप और खादी आश्रम से कपड़े पहनता हूं सपेद और सपेदी अंडरवियर होएगा सपेदी यह होएगा और यह जूता मेरे दो साल चलते हैं अपड़े के जूते एक और साइकल मेरी यह खड़ी आपके समने इस खड़ी है और इसी से मैं सब्जी ले जाता हूं फड़ ले जाता हूं दूद ले काता हूं आप कह रहे हो जैसे आम आद्मी महंगाई से तरस्त है तो उसके अपने आद्तों में बदलाओ करना चाहिए जैसे बनियान बनियान नहीं पहनी चाहिए लेकिन ये थोड़ी हम सेक्रेट पिए बीडी पिए गुठ़ा खावें डाड़ी को बढ़ाले में साबुन भी ना खरीदे पानी से ना लें वी हैव नॉट नीड टू सौप वैसे ही नहीं हो आप सिंपल अगर आप साबन अलाओ नहीं कर सकते साबन तो नुक्षान करती है हमारे सरीर के तेल को खतम करती साबन को हमें यूजी नहीं करना चाहिए ये तो प्रणी प्रमप्र महभणाई कम करूँगा मोधी जी ने का कि दो करोड़ नौक्री हर साल मिलेगी दोनों ही वादे पूरे नहीं हुए तो आप इतना समर्थन करें कि जनता को बी चोर बताणेसे हैं तो इसे अंद्भक्ती नहीं कहते क्या मैंने जनता को चोर नहीं बताया मोधी जो पहां मोदिजी की चाहिए अगर मोदी जी त simplemente बालो कोई जञाएं में झाला व्र कि उसकी नगा तो आदमी कि ᤉ सब्लयरक्त साइब चलेने घ्र्त बता तो अभर रहें चल जाता सव के आद में गर बता इसलिए मुस्किल है कि कॉंग्रेस के राज में साधे तीन सो या चार सो रुपे का सिलन्डर मिलता था और बीजे भी कि राज में आठ सो रुपे तक सिलन्डर पहुंच चुका है एक बात बता हो महंगा यह कह रहे कि बनियान तक छोड़ दी मैंने पहन नहीं है इसलिए चोड़ दी महंगा ही है जो बनियान तीस रुपे चालीस रुपे पतास रुपे किया थी आज की सबस्तों पहुति की बेगा यह आम आदमी के खरीदा नहीं है यह कहरे कि सब कुछ सट खरीदना नहीं है आम आदमी के बिसके बता है यह कहिए नोग्रिया भी मिल रही है पई बेरोजगरी है जिसके पास पैसा है उसकी नौकरी गरीवाद भी कुई नौकरी नहीं बताओ कौन पैसे बाला और उसको नौकरी मिली जो जिसके योग्य है उसको नौकरी मिलेगी पेपर देगा कम्पिटेशन देगो ऐसे थोड़ी नौकरी जो कर रहे हैं मुद्धो की बात करने की बजाए आप इतना समर्थन कर रहे हैं सरकार का यह अंद भक्ती नहीं है यह सही बग्ती है नए भक्ती की बात मैंने तो जो भी हमारे देश के लिए किया सरकार ने मैंने तो वो बताया त अब ऐसी बात उपर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स पर प्राइज जरूर दें